हालो एम्रीवान वेलकम बैक टू माई चैनल बृबृबृ डैशिंग फैशन कैसे हो आप सब आई हॉप क्या सब ठीक होंगे और मैं भी ठीक हूँ अगेन एक और न्यू वीडियो तो आज इस चीजों का मैं रव्यू देने वाली हूं वह सारी चीज़े होने वाली है यह वा लगें थे ये सेनडल उबहुती फोडील रेजंग में थे यह सेनडल लेह मैंने इन सेंडल को परचेज करा है मैं ऊच्छी तरीके से चीज़े वांबी तक पैकिंग भी नहीं कहो ली थी तो ये हैं वाइट क्लर की सेंडल है ूपह को मैं कलोज से दिखादेती हूं इस तर इसका जो अच्छा लगता है बहुत ही मुझे स्केर वली जो सेंडल स्लिपर्स होते हैं वो मुझे काफी अच्छे लगते हैं तो यह इस तरह की है आप देख सकते हो इसके उपर यह वाला डिजाइन है जो हमें धागों के साथ सीनों के साथ लगा के दिया गया है और इसकी ब ढहता है जो हमें यहां पर मिल जाती है तो अगर इसकी मैं अधिया का बर्म कपड़ा के मैं द buyer देशन सेंडल किमें और इसका तो ईहने को सब् иск्ते हैं सुब्सक्रार प्रफिव के सिषा पर अच्छे स्क्ट लगतरे तो यह परैसे मैं आपना ऑपस्टल दिः श्रहते हैं इसका प्राइज है पूरे 300 इसका प्राइज है जी हाँ 300 अभी ये थोड़ी सी और ज्यादा affordable range में आपको मिल जाएगी अगर आपको purchase करनी हो color option इसमें काफी सारे मिल जाएंगे आप जाके check out कर सकते हो तो अगर आपको अच्छी लगी तो आप purchase कर सकते हो अपने नंबर की और ये मुझे थोड़ा सा छोटा है बाकी ये मुझे अच्छी लगी एक दो बार पहनने के लिए अच्छी है तो चलिए अभी इसके बाद हम बात कर लेते हैं हम यहां पर बैग की जो ये भी मैंने बैग है यो मीशू से मंगवाया है ये बहुत अच्छी बकुआस बैग है मैं पहले ही आपको बता देती हूँ बिलकुल भी इसे परचेज मत करना मेरी तरफ से बहुत ही चीप क्वालिटी का है ये और जैसे कि ये कुछ ब्रैंड का लुक देता है तो ये बहुत ही ज़्यादा एक अजीव सा लगता है इसे कैरी करा हुआ कि ये ब्रैंड में भी नहीं आ जाता है बहुत ही अजीव सा पेंट है यहां पर तो अच्छी तरह से दिखाई में दे रहा है जिप भी आपको दिखाई दे रही होगी यहां पर बीच बीच में से इसका जो पेंट उन्होंने करा हुआ है थोड़ा सा फीका फीका पड़ चुका है तो यहां पर अगर मैं आपको दिखाती हूं कहीं कही तो जिप भी मुझे कुछ खास अच्छी नहीं लगी है इस वले बैग की तो यहां पर हमें तीन पॉकिट मिल जाती है एक बार और दो अंदर की तरफ से तो यहां है दो पॉकिट और तो यह कुछ इस तरह का है अंदर से मैं आपको दिखा देती हूं यह एक और मुझे इसके बार अगर आप लेते हो तो ठीक है अगर आपको लोंग टैम के लिए इस तरह का बैग चाहिए तो आप नहीं लेना तो यह इस तरह का बैग है स्पेस इसमें थोड़ी अच्छी खासी स्पेस है आपका मुंबाइल वगरा और एक अदिली दिस्टिक वगरा आ जाएगी रा इन्होंने जो श्की लगाके दीगी हैं यहाँ पे इस सीन का कोई मतलब ही ने बनता है यहां कि यहां पर बैक का ही लगा हुआ है बहुत ही गंदे तरह से यह इसकी जो फिनीशंग मुझे बिल्कूल भी अच्छीं नहीं लगी तो यहां प्रिशन मुझे अच्छांने लु कुछ इतना खास नहीं लगा तो इसकी स्टैप की यहां पर एक बकल दे रखा है यहां पर अगर आप कुछ को छोटा करना चाहो तो यह चोटा भी हो जाएगा तो अगर इसको आप लोंग करना चाहो यहां पर तो यह इस तरह से इसका लोंग स्टैप भी हो जाएगा तो अग लगा हुआ है जो अगर हम यह इस तरह के ना इसके साथ लगा हुआ था यहां के कहीं लगा हुआ था तो शायद यह यहां पर लगा हुआ था यहां से उतर गया है आप तो यहां से उतर गया था इसलिए इसको मैंने उतार के इसके बीच में डाल रखा था तो यह कुछ इस त ठाक ही लगा चलिए ठर्ड हम बात कर लेते हैं यहां पर बहुत ही क्यूट क्यूट से एरिंग मैंने मंगवाए थे मीशू से आप देख सकते हो यहां पर तो यह बहुत ही ना एक अलग सा डिजाइन है जो मैंने मंगवाया था और मुझे यह काफी अच्छी लगे तो मुझे लगता ही आपको भी परचेज करने चाहिए इस तरह के कुछ डबी में मुझे मिले थे इस तरह के है बहुत ही प्रीटी लगे यह मुझे बहुत ही ब्यूटिफुल लगे आप देख सकते ह यह कितना प्यारा डिलजाइन है इनका स्केर की ठरह यह बने वुव है स्केर डिया गया है इनका बनाके आप यहां पर मैं अच्छे से धी आतो से यही स्टोनारे यही हैं हमें लगाए और यह इस तरह के है तो यह टाइस आपड़ाइन आजाता तो इसको जल्दी से हम पहन लेते हैं यह सच्छी में यह बहुत ही प्रिटी लगे हैं मुझे बहुत ही अच्छे लगे हैं यह कभी कबार मेश्यों से कभी अच्छी चीज़े आ जाती हैं कभी कबार बूरी चीज़े आ जाती हैं जैसे कि आपने बैक देखा जो मुझे अच् लगती है जो हमारी फेवरेट वली चीज़े हो जाती है तो यह कुछ इस तरह से हैं मैंने यहाँ पे इसको पहना है आप देख सकते हो पूरा लुक इनका कितना अच्छा लग रहा है यह होई आप दोनों तरफ से देख सकते हो कितनी ब्यूटिफुल लग रही है यह मुझे पहनी हुई यह आपको किसी भी ड्रेस के साथ आपके चल जाएगी बैस्टिंग पहनों के उसके साथ भी चल जाएगी कोई भी आप चीज पहन लोगे न उस पर चले जाएंगे इतने अच्छे एरिंग लगे हैं यह मुझे और आप देख सकते हो पूरी फेस की लुक जाए कोड़ी सकते हो चै aunोड कर सकते हो यह इस तरह के है जो आप देख सकते हो पहको ही पुखोती प्रीटी लगते हैं पहने हुए तो चलिए अभी पर ये वारा इसका कलर है तो इसको मैं आपको आपको प्रा करके भी नियुक है तो इतनी सी इसकी पैकिंग है आप देख सकते हो इतना सा है इसकी क्वाझटि ए along इसकी με बिस्टिक से की चलिए को मैं आपको ट्रा करके बताती हूं कि ये क्होंन सा शेड है कश我想 I है यह वाला तो चलिए इसे मैं आपको ट्राइब करके बता देती हूं तो पहले मुझे पहले वाली इल्बिस्टिक है जो वो उतारने पड़ेगी तो यहां पर मेरे पास है एक कपड़ा इसे ही मैं यह इल्बिस्टिक है अपनी जो उतार लूँगी यहां पर है जो ल्बिस्टिक मैंने जो लगाई थी वह निकाल दी अच्छे से वह वह एक मैट फिनिशिंग थी जो और उतर नहीं रही थी बहुत मुश्किल से निकाल लिया मैंने तो चलिए इसको मैं ट्राइगर के बता देती हूं कि यह किस तरह का इसका कदर है इस तरह का यह शेड़ है आप देख सकते हो अगर आपको अच्छा लगी यह वेले शेड़ तो आप मंगवा सकते हो कोड इसका है जो आपको वीडियो की नीचे मिल जाएगा आप जाके चेक कड़ कर सकते हो यह मैट में है मैट फिनिशिंग में है अभी थोड़ी देर में यहां पर दिखाए यह t जो आप देख सकते हो यहां पर वैसे-जैसे हो अब शूर हो डिया ओर रहा है तो यह कुछ इस तरह किसे है विस्टी का जो प्राइज है 150 प्राइज है इसका भी और कोड है जो आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा अगर आपको पर्चेस करना हो अगर आपको यह न्यूट कलर अच्छा लग रहा हो आप जाके चेक आउट कर सकते हो यह थी आज की मेर तो आपको मैंने बताई दिया है ना कि उसकी क्वालेटी अच्छी है ना उसका लुक अच्छा है कुछ भी नहीं अच्छा है बैग आपको बिल्कुल भी पर्चेस नहीं करना चाहिए तो इन सारी चीजों का कोड है जो आपको मेरी वीडियो के नीचे मिल जाएगा अगर लगी हो टो आप जाके परचेस कर सकते होज तो फ्राइज मैंने आपको बताई दिया है क्या जरोल्री आपकि लिए तो थैंक्ञ यूव